आप सभी के बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे थे vu premium 4K को लेकर, बिकॉज ये जो टीवी है ये 43 इंच 4K TV है और इस समय ये टीवी आपको सिर्फ 25,000 रुपीस के प्राइस पॉइंट पर देखने मिल रही है। जी हाँ, 25,000 रुपीस में आपको ये टीवी मिल रही है, जहां पर आपको काफ़ी तगड़े स्पेसिफिकेशंस देखने मिलते हैं। यहाँ पर आपको वीए पैनल मिलता है विद डीलिट बैकलाइटिंग, 400 निट्स की पीक ब्राइटनेस मिलती है, कॉन्ट्रास्ट रेशो भी इस टीवी का काफ़ी अच्छा है, टू जीबी की रैम, सिक्सटीन जीबी की internal storage, dual band WiFi और यहाँ पर आपको ऑडियो भी काफ़ी अच्छी देखने मिलती है विद डॉल्बी ऑडियो सपोर्ट। तो इन सब चीज़ों की वजह से और स्पेशली जो प्राइस रखी गई है 25,000 रुपीज़, तो यहाँ पर सवाल बहुत सारे आ रहे हैं कि क्या ये टीवी लेना सही होगा या फिर नहीं, बिकॉज प्राइस बहुत कम है, तो क्या यहाँ पर क्वालिटी से कोई कॉम्प्रोमाइज़ किया गया है, क्या हमें नकली प्रोडक्ट प्रोवाइड किया जा रहा है। तो इन सभी सवालों का जवाब मैं दूंगा। हालांकि मैंने एक डिटेल वीडियो ऑलरेडी, अ, इस टीवी का बनाया है, उसमें मैंने सारे पॉइंट्स कवर करे हैं, लेकिन इस छोटी सी वीडियो में मैं जितने क्वेश्चंस का आंसर हो सके मैं उतना देने की कोशिश करूंगा। फिलहाल ये टीवी अमेजॉन और फ्लिपकार्ट पर भी I think twenty five thousand rupees में मिल रही है। एसबीआई का क्रेडिट कार्ड है तो ये टीवी आपको 23 तक मिल जाएगी, जो कि काफ़ी तगड़ी डील है, स्पेशली एक 43 इंच 4K TV के लिए। वेल, मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। सिंपल अगर मैं अपना ओवरऑल एक्सपीरियंस शेयर करूं, मैं पिछले 15 दिनों से इस टीवी को यूज़ कर रहा हूं एंड ओवरऑल अगर कहा जाए तो इस टीवी की पिक्चर क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। 35,000 के सेगमेंट में जितने भी टीवीज़ हैं उन सबसे अच्छी पिक्चर क्वालिटी आपको इस टीवी में देखने मिलती है। एचडीआर परफॉर्मेंस भी इस टीवी की बजट कैटेगरी में काफ़ी अच्छी है। नेटफ्लिक्स एंजॉय करना है आपको, देन उस केस में आप इस टीवी को कंसिडर कर सकते हैं। यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी मिलती है, कलर्स काफ़ी अच्छे मिलते हैं। इसके अलावा सेटअप बॉक्स के कॉन्टेंट जो है, एच डी चैनल्स जो हैं वो भी काफ़ी अच्छी तरीके से अपस्केल हो जाते हैं। H D channels kind of okay okay सीखते हैं सभी फोर के टीवीज़ की तरह, तो यहाँ पर आपको कुछ ऐसा अल्ट्रा ड्रास्टिक परफॉर्मेंस नहीं मिलने वाली है एच डी चैनल्स को लेकर। एच डी चैनल्स बाकी सारे फोर के फोर के टीवीज़ की तरह ओके ओके देखने मिलते हैं। बाकी ऑडियो आउटपुट भी इस टीवी की, अ, मीडियम साइज रूम के लिए ओके है। ऑब्वियसली बात है, अगर बेटर एक्सपीरियंस चाहिए, थोड़ा सा और बेस चाहिए, सिनेमैटिक एक्सपीरियंस चाहिए, देन उस केस में आपको एक साउंड बार लगाना पड़ेगा। लेकिन जिस प्राइस पॉइंट पर टीवी आ रही है वो एक सही पॉइंट है। मैंने इस टीवी को खुद बाई किया था 25,000 रुपीज़ में एंड एज अ कंज्यूमर मैं अगर अपना ओपिनियन रखूँ तो मेरे हिसाब से मुझे 25,000 रुपीज़ में ये काफ़ी अच्छी डील मिली है। तो सवाल था कि क्या ये टीवी लेना चाहिए या फिर नहीं। डेफिनेटली आप इस टीवी को बाय कर सकते हैं। अगर आपका बजट 30,000 रुपीज़ का और आप इस प्राइस पॉइंट में एक अच्छी टीवी लेना चाहते हैं, देन व्यू एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन है और जिस प्राइस पॉइंट पर टीवी मिल रही है वो मेरे हिसाब से काफ़ी सही है। इसके अलावा आफ्टर सेल सर्विस की बात करी जाए तो व्यू इंडिया, इंडिया में काफ़ी सालों से है एंड इनकी सर्विस मेरे हिसाब से बाकी सारे जो नए बजट ब्रांड्स हैं उनसे थोड़ी सी अच्छी है, तो सर्विस के रिगार्डिंग ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। एंड मेरी फैमिली में काफ़ी लोग हैं जो कि व्यू टीवीज़ को लगभग 3 से 4 साल तक यूज़ कर रहे हैं, तो उन्हें भी सर्विस वगैरह अच्छी मिल जाती है। तो सर्विस की प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं है, व्यू की सर्विस भी अच्छी है। थोड़े बहुत सैम्पल्स मैंने आपको ऑलरेडी दिखा दिए हैं, तो इससे आपको आइडिया लग चुका होगा। बाकी सवाल था बाय करना चाहिए या फिर नहीं, तो येस डेफिनेटली बाय कर सकते हो। लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है। सेल के बाद माइट भी प्राइस इस टीवी की इंक्रीज हो सकती है। एंड हाँ, इस टीवी में न्यू एंड्रॉयड अपडेट भी आया है, यानी जो नया यूजर इंटरफेस आया है, अ, एंड्रॉयड का, वो यहाँ पर आपको देखने मिल जाता है, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर भी एक प्लस पॉइंट बन जाता है इसका। तो बस वीडियो को यहीं पर एंड करूंगा, नीचे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी।